हेलो प्यारे बच्चों कैसे हैं आप उमीद है आप सब सही होंगे और अपने घर में सुरक्षित होंगे प्यारे बच्चों अब समय है हिंदी कक्षा का आज हम करने वाले हैं लेंग बदलो आज का हमारा विशह है लेंग बदलो लेकिन बच्चों इससे पहले आज मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाने वाली हैं तो तयार हैं आप चलिए एक बार एक छोटी सी नगर में एक छोटा सा परिवार रहता था जिसमें मम्मी पापा और उनकी एक छोटी सी बेटी रहती थी चोटी सी बेटी बहुत प्यारी थी वहत हर रोज मम्मी पापा से सोने से पहले कोई न कोई कहानी जरूर सुनती थी एक रात उसके मम्मी पापा ने उसको एक राजा रानी की कहानी सुनाई मम्मी पापा ने कहानी में उसे बताया कि किस प्रकार राजा और रानी का ताज हो जाने पर एक मोर मोरनी के जोडे ने राजा रानी का हार और ताज उनको लोटाने में मदद की और कैसे उनकी जान बचाई यह कहानी उस नन्नी परी को बहुत पसंद आई और उसने अपने मित्र को भी सुनाई दोनों लड़के लड़की ने खूब ताली बजाई तो बच्चों कैसी लगी आपको यह है छोटी सी कहानी तो आप मुझे बताईए हमारी इस कहानी में कौन-कौन सी चरित्र आए प्यारे बच्चों हमारी कहानी में मम्मी पापा, राजा रानी, मोर मोर्नी, लड़का लड़की यह चरित्र आए तो प्यारे बच्चों इन चित्रों को देखकर हमें क्या पता चला कि हर एक चित्र में एक पुरुष है और एक इस्त्री बच्चों आज हम जो विशे करने वाले हैं लिंग बदलो उसका अर्थ यही है कि लिंग से हमें पता चलता है कि कोई शब्द या कोई इनसान या कोई प्रानी पुरुष है या इस्त्री तो इस प्रकार लिंग दो प्रकार के होते हैं दो प्रकार के होते हैं पुलिंग और इस्त्रीलिंग जैसे पहले चित्र में पुलिंग है पापा इस्त्रीलिंग है मम्मी दूसरे चित्र में पुलिंग है राजा इस्त्रीलिंग है रानी तीसरे चित्र में पुलिंग है मोर इस्त्रीलिंग है मोरनी चोथे चित्र में पुलिंग है लड़का इस्त्रीलिंग है लड़की इसी प्रकार हमारे चारो ओर जितने भी प्रानी है वो इस्त्रीलिंग है या फिर पुलिंग है तो आओ ऐसी ही हम कुछ और शब्दों का अभ्यास करते हैं तो आप तयार है मैंम के साथ तो हम करते हैं लिंग बदलों का अभ्यास शुरू करें दादा दादी भाई बहन मामा मामी मौसा मौसी हाथी हथीनी शेर शेरनी प्यारे बच्चों ये सभी हमारे पुलिंग है और ये सभी स्त्रिलिंग है राजा रानी लड़का लड़की माता पिता प्यारे बच्चों माता क्या है? स्त्रिलिंग और पिता क्या है? पुलिंग मोर, मोर्नी यहाँ पर मोर, पुलिंग है मोर्नी, इस्त्रेलिंग है नाना, नानी चाचा, चाची तो अब आप समझ गए ना कि इस्त्रेलिंग कौन है? और पुलिंग कौन है? तो इस प्रकार आपके घर में जितने भी सद्रेलिंग है आप उनके लिंग बताएं तो आप तयार हैं आप अपने मम्मी पापा को बताएंगे कि पापा पुलिंग है मम्मी इस्त्रेलिंग है दादा पुलिंग है दादी इस्त्रेलिंग है भाई, पुलिंग है, बहन, इस तरे लिंग है इस प्रकार आप किसी का भी लिंग बता सकते हैं तो अब हम करेंगे भाशा अभ्यास में दिया गया कार्य पत्र तो चलो अब हम करते हैं कार्य पत्र ओके बच्चो